नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनुराग और स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। So finally guys, Maruti Suzuki ने लॉन्च से पहले fronx की माइलेज को रिवील कर दिया है, लेकिन गाइस हम सभी को पता है कि रियल लाइफ माइलेज और जो कंपनियां माइलेज रिवील करती हैं उनमें फ़र्क रहता है। पहले बात कर लेते हैं कि मारुति ने कौन सी माइलेज बताई और रियल लाइफ के अंदर दोनों इंजन आपको कौन कौन सी माइलेज कितनी कितनी निकाल के देंगे, तो आपकी गाड़ी खरीदने में आपकी थोड़ी सी सहूलियत वो हो जाएगी। मारुति बता रही है कि जो 1.2 लीटर वाला इंजन है ये मैनुअल ट्रांसमिशन के अंदर आपको निकाल के देगा इक्कीस पॉइंट सेवन नाइन के एम पी एल की माइलेज। यही इंजन ए एम टी में यानी ऑटोमेटिक में आपको निकाल के देगा बाईस पॉइंट एट नाइन के एम पी एल की माइलेज। लेकिन भाई अगर रियल लाइफ की बात करें तो जो 1.2 लीटर वाला नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन है वो आपको शहर के अंदर निकाल के देगा 12 से 13 की माइलेज। अगर आप सिटी वगैरह के अंदर चला रहे हैं जैसे मुंबई दिल्ली जैसे शहरों के अंदर और आप थोड़ी सी गाड़ी को रेस ड्राइव कर रहे हैं तो आपको 12-13 की माइलेज है वो मिलने वाली है। और अगर आप हाईवे पे हैं और आप 80 से लेकर 85 किलोमीटर का जो स्पीड है वो क्रूज कर रहे हैं, उस स्पीड के अंदर आप कंटिन्यूसली चल रहे हैं, तो फिर आपको ये इंजन आपको 20 के एम पी एल की माइलेज है वो निकाल के दे देगा। अब बात करें 1 लीटर वाले इंजन की, तो कंपनी बता रही है 1 लीटर वाला इंजन मैनुअल ट्रांसमिशन में आपको निकाल के देगा 21.5 के एम पी एल की माइलेज, जबकि यही इंजन ऑटोमेटिक में आपको निकाल के देगा 20.1 के एम पी एल की माइलेज। अगर रियल लाइफ की बात करें तो ये 1 लीटर वाला टर्बो इंजन आपको सिटी वगैरह के अंदर निकाल के देगा 13 से 14 की माइलेज। आप अगर रेस ड्राइव करोगे तो इसकी माइलेज अचानक से वो ड्रॉप हो जाएगी और बम्पर टू बम्पर अगर आप ड्राइव कर रहे हो तो इतनी माइलेज आपको मिलने वाली है। फिर अगर भाई आप हाईवे पे चल रहे हो और आपकी स्पीड है वो ज़्यादा नहीं है, आप गाड़ी को ज़्यादा भगा नहीं रहे हो, 80 से लेकर 90 की आपकी स्पीड है, तो ये इंजन आपको इजीली 17 से लेकर 18 की माइलेज है वो निकाल के दे देगा, जो एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी माइलेज है। एंड के साथ ही आज एक बड़ा अपडेट आया है कि 1 अप्रैल से अपनी इंडिया में आर डी नॉर्म्स आ गए हैं, उसके चलते अपनी इंडियन ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में 14 गाड़ियाँ हैं वो डिसकंटिन्यू हो गई हैं। इन 14 गाड़ियों में सबसे पहले नंबर पर आती है भाई मारुति सुजुकी की एल्टो 800 जो अब बंद हो चुकी है, आपको शोरूम वगैरह के अंदर देखने को नहीं मिलेगी। सेकंड नंबर पे है रेनो की क्विड, साथ ही Mahindra K V, and फिर फोर्थ नंबर पे आती है होंडा की जैज जो डब्ल्यू आर वी जैसी लगती थी। एंड फिफ्थ पे जो Hyundai आई ट्वेंटी डीजल है उसको डिसकंटिन्यू किया गया है, पेट्रोल अभी भी आपको देखने को मिलेगी। एंड सिक्स नंबर पे आ जाती है Honda Amaze diesel, petrol अभी भी आपको देखने को मिलेगी। एंड होंडा डब्ल्यू आर वी को भी बंद कर दिया गया है। होंडा सिटी जो फोर्थ जनरेशन मार्केट में बिक रही थी उसको भी बंद कर दिया गया है। और निसान की जो किक्स आया करती थी वो भी अब आपको देखने को नहीं मिलेगी। और Hyundai वरना जो डीजल के अंदर आ रही थी वो भी अब आपको देखने को नहीं मिलेगी। And Honda City fifth generation जो डीजल के अंदर आ रही है वो भी आपको देखने को नहीं मिलने वाली है। और Toyota इनोवा क्रिस्टा जो पेट्रोल के अंदर आती थी वो भी अब आपको शोरूम वगैरह के अंदर देखने को नहीं मिलेगी। दो गाड़ियाँ स्कोडा की भी हैं जिसमें स्कोडा सुपर्ब है, साथ ही स्कोडा ऑक्टिवा भी है जो आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो टोटल ये 14 गाड़ियाँ थी। एंड यहाँ पे देखें तो मारुति की सिर्फ एक गाड़ी डिसकंटिन्यू हुई है, होंडा की ज़्यादा गाड़ियाँ डिसकंटिन्यू हो चुकी हैं। Hyundai की भी दो हुई हैं, Mahindra की भी एक हुई है, रेनो की भी एक हुई है। तो ये कई सारी कंपनी की गाड़ियाँ हैं वो डिसकंटिन्यू हुई हैं। मोस्टली डीजल इंजन है वो डिसकंटिन्यू हुए हैं। आर डी नॉर्म्स है वो 1 अप्रैल से अपनी इंडिया में लागू हो गए हैं, जिनका फुल फॉर्म है रियल ड्राइव इमिशन नॉर्म्स। तो गाइस ये था fronx की रिगार्डिंग शॉर्ट इन्फॉर्मेशन वीडियो। जल्दी fronx इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाली है। अभी कोई पर्टिकुलर डेट इस गाड़ी को लॉन्च के लेकर नहीं आई है, जो 15-16 तारीख या फिर अप्रैल के लास्ट वीक बताई जा रही है, उनमें अभी कंफर्मेशन मारुति की ओर से नहीं आया कि इस पर्टिकुलर डेट को हम इस गाड़ी को लॉन्च करेंगे। तो जब भी इस गाड़ी के रिगार्डिंग या मारुति लॉन्च डेट को कोई अपडेट देती है सबसे पहले आपको इसी चैनल पर देखने को मिलेगा। मिलते हैं इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए take care and bye bye. Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।